हालो स्टूडेंट्स आइम सकंदर कॉर्ण देपार्ट्मेट अफ नोमेक्स जी डीस्टी कोलेज अरे अना शेयर कर अज शी करनी जा रहे हैं डेफिसित फनांसिंग अज शी टॉपिक जड़ा करना है गार डेफिसित फनांसिंग का टेदी बीटे वास्था की मुदिये डेफ पाँ लेक्चर्स दे विच पीछले समेस्टों दे विच वी एवन एक दो बर गल्ड कर चुक हैं डेफिसित फनांसिंग दी आज आपां डेटेल चाथ फोड़ी ये करांगे डेफिसित फनांसिंग की हैं जदों करी बजट जड़ा पास हुंदा आम करके उना बजट सरकारा हो गई या वैल फिर दे कांबी कर दिया या इसलिए सरकारां के वर अपनी आमदन तो ज्यादा खर्च ज्यादा बजट भी त्यार कर रहें दिया और जदों सरकार्दी आमदन तो ज्यादा ओधा खर्च फोजंद अधे बजट दी विच जड़ी प्लैनिंग कर दी सरकार हो दे विच ओधा जड़ा बजट दा काट जदों उधा खर्च जादा थे आमदन काट होवे तो उसनों काटे दा बजट किया जन्द और यहां डेफिसेट बजट असलिक है इंग्लिश चपान नों डेफिसेट बजट केंद यांदे बेस टीफिसेट फ्नासिंग वर का करने लेहीं जिड़े तरीके अपनाई जैंदे हां अना दे विच जातां असीं इंटर्नल सोर्च तो सरकारां करगी हैं मतलेral देश दिलनतों लोगां तो करगे हैं बेंका तो करगें लेंदी हैं जांफिर प्रफेसर शनाई ने ही क्या सिगा कि ओज कोई भी तरीका जेदे नाड़ स्रकरां अपने काटे दे बजट री काटे नूपूरा कर दिया अजड़े तेन तरीक आपने लिखेया देशते अंद्रों कर जा लाया के देशते बारों कर जा लाया के मतलों डुमेस्टिक लोन डुमेस्टिक डेट जेनों सिगा दे या इंटर्नल डेट लायके जा अक्स्टर्नल डेट लायके जा फिर नमी क्रांसी जड़िया हो शाप के जुदों सरकरां अपने काटे नूपूरा कर दिया अपने बजट दे काटे नूपूरा कर दिया उसनों Financing किया जान्दा Deficit Financing दे वैसे Foreign Countries दे विच दे इंडिया दे विच अधिया निख specialी काऊंकि न Developing Countries Develop Countries दे विच दे Under Develop Countries दे विच दो त्रान दे मेनिंग लाए जान दे Develop Countries दे विच किया जान्दा कि जदों सरकरां अपने का रूटे नो पूरा करंदे लई जंता क्रज यह लें दियां जाँ फेरा अइंस्टीशिंस टूव्ट करें लें प्रकर ना screaming यहां ए गयां ऑर तोहें फ़्यू 앞ला करता के तोड़ा सरकार अपने का तेनो, बजट लिका तेनो, फूरा करांदे लिहीं, जो युदुभी तरीका अपनां दियां, जां цыन्टारल बैंक तो लोन लें दियां, जां शरकारी की जनने दे विच जड़ी जम आ उनुग कटे के पूरा कर लिन दियां, जर लंहीं कहां ते नम किया है बजट दे का टे रहीं कुल राष्ट्री परताख भीच परताख वादे ले कीता जानता है कुल राष्ट्री खर्च परताख वादे ले कीता जानता है पावें एक अटा आमदन वीच होवें जहां पुंजी खाते वेचे डिफ्रेंस पुड़ेवें दी डेफिसेट फ लेलिए हैं इसटेट करके हीड़ीटी इनन दुना फरक एक बजेट करते नोपूरा करन दे लग का टेदी विवस्ता हो दिया है कि अधिकीन देफिसट बजेट करके ही टेफिसेट फ़नांसिंग जडियां अगे हैंगा अब्जेक्टिव्स की है का टेदी वी तवस्था देखाते करनी पेंदी अस्तमदी सब तो पहलना तो जोद दे समय डूरिंग टाइम आफ वार वार टाइम फानांसिंग हुंदी है वार दे टाइम में हुंदा कि तुसी अपनी कंट्रीनों सेफ करना हुंदा फ कंट्रीज तो उस विल्याप अपने भी लाप होंदे ते उस विल्याप नहीं कुलांसी छाप लेंदे यह इस तरह दो जोड़ी फानसिंग अनुन वार टाइम फानसिंग किया जांदा ते जहां फर रेमडी फार डिप्रेशन और अनंप्लाइमेट एक डिप्रेशन जिस त इंवर्स रलेशन जीप जदो था दो लॉफ ड्मांड कम नहीं करता है वो फेल हुंदा जदो जदो थाडी प्राइज भी कटा पर स्टिल्मांड कटा ओ डिप्रेशन लाइक सिचेशन हुं दिया ओदे वेचे इंकम भी कट होएगी एंप्लाइमेंट भी कट होएगी रेट अभी प्राइसे देवेचे बदा नहीं होएगा एकोनमी देविच जड़ी परसीमिस्म होएगा अंद्राशा बीच वांद होएगा प्राइवेज सेक्टर उसे इंवस्有ू धे में नहीं करेगा तो एले HIS C with a Energy कर्णू कर intelligente सब्सित अम्fighting और सब्सक्र्स भादा जान करें ते उनुका टेदीवित वस्ता जडिया एदा आश्रा लेना पाएगा जिसे अतलनी पाएगी उस्त बाद अगला केंशेप्ट आन्द एफेक्ट्स ओफ डेफिटीट फ्नांसिंग और एकोनोमिक ग्रोथ आर्थिक भीकास जिड़ा उधियो ते डेफिसित फ्नांसिंग दा की इंपेक्ट होना की इसरम किन्दा आर्थिक भीकास थे उपर डेफिसित फ्नांसिंग दा बहुत इंप्रोटन ट्रोला बहुत रूस्रम पेंदा जिस तरह आप पहुने ही पौने ही पॉइंट करके हैं का अर्थिक भीकास करना देली सद्डाई एकनामिक ड्वाल्मेंट करन अच्छ करने लेग सालनों सरकारानों आम करके बहु सारे खच करने पाहिन और वल फर दे कम भी करने पाहिन या बेसिक इंफ्रस्ट्रुक्चिर रइडा वी ड्वार्प करना पहेगा रोड पूल पूल कम्यूनिकिशन दे साधन ते जरियां बेसिक फसिलिटीज लोकान डानी पहेगी जरी बेसिक इंफ्रास्ट्रक्चर दे उते सरकारान ज़िदो खर्चा करना पहेगा ता उदे उस ट्राइं ते सरकारान आप और खर्चे बज्यां दे अम्दन रढ़ दनारों सरकार दा खर्चा जरो बजेगा तभी ना चाकर उसका प्पूरा करन दे लिए इंपेक्ट भी होनदा थे अन्फेबरेबल इंपेक्ट करांगे वी पॉस्टीब इंपेक्ट आजड़ा सब्सक्राइब अपनी अमदन नो अमदन जोदी काट होएगी पर खर्च ज्यादा कर लियां कर दक्की होएगा इंप्लाइमेट जिनरेट रहेगी और उट बढ़ी होएगा कि अधिश्ट पहेएगा सब्सक्राइब निदो आपरवस थ नेयचे रिसोयेगा वेस्ट यूज जड़ा हो जेगा देफिसिट फनांसिंग करके पहला एक वर स्टार्टिंग देवेच्छ फिर इंवेस्टमेट बदूगी इंप्लाइमेट जिनरेट होएगी प्रॉसेस स्टार्ट होजेगी लोगानी इंकम बदूगी सेविंग वदेगी सेविंग जड़ी इंवेस्टमेट किती जाएगी एक प्रॉसेस एक साइकल स्टार्ट होजेगा तो जड़े नमेर सोर्सस दा उना दी क्रिएशन भी होएगी जुटि लाइजिशन ऑफ नैचरल सोर्सस फिर होई है कि जदों तो अड़क्स में डीचर है गया जदो सरकारां हो खर्च कर देग अधिक्राय। बजट आएगा तो उन्हों टफीजित फिनांसिंग ध्रूवर कीता जा सकता तो सरकारां वेसिक इंफरस्ट्रक्चर्चर रूटे भी खार्च करने गी हैं उस तो फ़नेंशियल सोर्स फर एकनमिक प्लाइनिंग असे पर सब्सक्राइब आए अजड़ी फसिलिटी है गी है त प्लैनिंग दे जदो उदे विच्छ प्लैन कीते हुए खर्चे कीते जानगे तब इना शक्क एकनॉमिक ड्वेल्मेंट हो एगी। उसवार टू मीट ता मनेटरी ड्माड एकनॉमिक ड्वेल्मेंट पॉसीवल है जदो तुसी इंवेस्टमड बदा दो जदो तुसी प्राइवेट सेक्टर नो भी एका ट्रेड देऊ ते लोन जड़े अवेलिबल करवादो एगरीकल्चर सेक्टर नो तुसी प्रवाइड करदो जड़ी भी किते पैसे दी डमाड है गी है वो तुसी फुल्फिल करतो त्यों डेफिसित फ्नांसिंग देतरू कीती जा सकती है उसतो बाद रैपड रेट अफ्रोथ रेट जड़ेट बिना शक्च जब़ा इन्वेस्टमेंट वदेगी जड़ाइम्ट जिन्दरेट होएगी जड़ी सेविंग वी इन्वेस्ट होना लगोगी तो बिना शक्च जड़ी अख्रोमिक ग्रूथ योधा इफिसिट फिनांसिंग करना में कि ग्रोथ जाना अडवर्स एफेक्ट से जाना अन्फिब्रेबल एफेक्ट से जाना सी नेक्टिव इंपेक्ट भी कहा सकते हैं वह होएगा सब तो पहलना तहां चेंज इंदी पैटरन ऑफ इन्वेस्टमेंट है फिर यह भी होजेगा कि शुरू शुरू दिविच्च जदोस इक्राम स्टार्ट कर देया सनोधी जरूरत नहीं हुंदी उसलिए तस अड़ी निस्टेश्टी सड़ी वेसिक इंफ्रस्रक्टेर नो ड्वाल्प करना ज़ी जरूरत हुंदी है उस्तद क्रियेश्च क्रेडिट क्रेशन भाइबैंक् जदो बैंक्स जदा क्रेड़ करना शुरू करते हैं जदो लॉन लोकानों असानी ना अवेलेबल होने शुरू हो जया देगा जो लॉन्स दा मिस्यूस शुरू होएगा डमार्ड बद्धू की लोड तो जदा ते प्राइज जड़ जड़े जड़े नौल एक्उन स्मगलिंग भी होना लगूगी प्रॉलम ओफ बैलंस ओप पेमेंट फिर होई कि जदों से अपनी बदी इंकम देनार फॉरं दे प्रटक्ट समगान लगांगे तो इधनार इंपोर्स वज्जन गे जिदा साड़ बैलंस ओप पेमेंट ओ अनफेबरेबल हो जेगा क्योंकि प्रॉलम है कि अपनी चीज खरीद्धन दे लेही पहला नाड़ों ज्यादा खर्च करना पाएगा ते इस तरह फेर जदोंसी ज्यादा खर्च करांगे ते सड़े खर्चेता बज्जन गे पर प्रॉलम है है कि आपां जड़ा ओड़ेफिस्ट फनासिं कीती होएगी आपां अपमेश्ञ चर्पहिंवाबगा तोब वापस करना होएगा अंधर्य से Soul route कि फिर फोर्च करवाई जाएगी उस्तों इन्प्रेस यह स्क्राव एक देंद्च क।रボॉनां इक स्कृषिपत करेंगे से नागा कानींग फ्लैनिनिंग दीग आपां सट मात्वाइगि आ ते किसी प्रजेक्ट दाएंट एड़िया प्लैन कीती हुँ दिया ठिसाइड केटी है पर सुछची होई यह त उना देविछ कोष्टे उनना दी कॉस्ट वज्य की ते इसलिए जड़े प्लैंड प्रजेक्ट्स ता जड़ा अमाउंट आ उदे विच बद्धा हो जेगा ते एस एड़वर्स फेक्ट जड़े ड़ेफिसित फ्रांसिंग दे पेंदे एकनोमिक ड्वेल्पमेंट दे जांके से विदेश दी कॉनमी अधियों ते उस्ते बाद का टे दी वित्व वस्था जड़ी है गी एदा कीमतां दे की प्रवापेंद आया इदे वीच अलगला के श्याश्त्रियां दे अर्थ ये व्यूज है गी है एदे विच जड़ा फ्रो तो हम पहले ता कीमते प्रवापवा कार्ट दी विसतावर्स्था जाने बोगतां दे थोड़ा मंदे की ओधा प्राइज्ड की प्राइज्ड दे कीप्राइज्ड नहीं बंगता प्रफेसर लुईस नने किया सिगा के दैफिसित फनांसिंग देनाल पर्डक्षन पर इंकम बदरन तो पहले हैं आउटपुट भी बज्जे की जो नाली आउटपुट बज्जे की ते डिवाद गी ते यह कहनता कि कीमता जो ते कोई भी कोई भी असर नहीं पहेगा कीमता जडियां ओ ठीक रहन कियां पर थोड़े जो एकॉनमिस्टों वन देया के जदो इंक पर इंकम पहला होने शुरू होजएगा इंकम बदूगी ते प्राइज देवेच बद्धा होजएगा ते तोबाद साव ढखागी एन देफाजर देफीस्ट प्नांसिंग देजडे अडवरस एखं टॉनुन एपठ में पड़के है ते डेफिस्ट फ्नांसिंग देड़ार सेफेक्ट्स नाप आप एना उना दासा डेते नेग्टिव इंपेक्ट नाप अभी ऊद तो बचने दी किड़े किड़े तरीकिये सब भिल्ला ड्वालमेंटल इंवेस्टमेंट के जदो तुसी डेफिसेट फनांसिंग करो डेफिसेट फ अधिकम ते इंक उनुं काट्टे देब जड़ी तुसी वह इंटर्नल जाक्स्टर्नल सूर्सोस्तों पर लोन लिया उन्हों इस तरह खर्च करो के वह देना कदीवी इंफ्लेशन लाइक स्टेशन जडिया और ना आवे उस्तोफ गेस्टेशन पीरियोड ते भी अश्योर क प्राइजस नहीं बदना कि ते कंट्रोल ओर विजजस विजजस ते भी कंट्रोल रखे जावे बेज़स नों भी बहुत जल्दी ना वदा आदता जावे कि उन्हां दी आमदर वदे लेबर सी ते उन्हां दी डमांड जडियो बदनी शुरू हो जाए ते प्राइज बाद इस भी करना चाहिएदा के जड़ी जुटि लाइस्ट पैस्टी हम गपेस्ट कैस्टि ए और ननुद्धी जूटि आरा आध होएगा के तुसी जदुटैल आईस्ट पैस्टी नुभी करों और त्यवधर वज्जेगी उन्हां जुटिफित शुटि इसे नाल था लिगा त बाद होडिंग डेफिसेट फनांसिंग देवेचे बदी होई आंदनू ओड भी किता जा साथ आप आप आउना नू उधो तक बदी होई आंदनू उधो तक लो रोक सकते हैं नागद रूप बीच रख सकते हैं जो तक आउट पुट ना बाद जाए उस्त बाद कॉपरेशन देश देश देवेचे देमांट नाबद आई जावे उस्त बाद जांफिर इन्क्रीज इन मनेश भाई डेफिस्ट फ्रांसिंग ज़रूरी नहीं के तान विच होन वाला बदा मुद्रा दी पूर्थी वीच उसें पात विच बद्दा करे इसलिए वैलेंस ओपेमेंट ज्यादा केंद्री बैंक ज्यादा नोट नहीं शाप सकता ते कीमत विच बदा नहीं होएगा जरूरी नहीं है तो उसी नमीं क्रांसी ही शापणी होंदी है उस्तवाद इंक्रीज इन सप्लाई देवर्स अफेक्ट जड़े डेफिसिल फिनांसिंग देवनों तो बचना द जड़े लर्जरी पड़क्ट्स है गया उना दी डमांड ना करिए जेदिन आड़ सा डिजडी इन कमा होदा आउड फ्लो ना होबे ते प्राइस देवेच बदा ना होबे ते सही क्या कि एनपट आचरिये ने के इट्स लाइक डेफिसित फिनांसिंग फायर एक अगदी त से नों कंट्रोल करोगी ताहिए बहुत शांत जड़ी लाइट आगिव लाइट और वांत निगवी दोगी लाइट भी देगी जब साड़ी एकनोमिक ड्वेलमेट देविच रखके इस प्रासेस नों इस तारना नों इस मैथड़नों कंट्रोल देविच रखके यूज कीत जावें क्योंकि बज़ेट देका टेता हुंदी है जो पूरे हो जानके रभीना शक्साट इड्वालमेंटल प्रजेक्ट जड़ेया ओ पूरे होनगे इसी डेफिसित फ्नांसिंग देकन से अपको नेक्स्ट आप आगले लेक्चिर चिकरांगे थेंक्यू थेंक्यू सो मच किया वामें जावें है हैります